हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में बांकेलाल सीरीज का अगला कॉमिक विशेषांक कंठनाग। संजय गुप्ता पेश करते हैं कंठनाग। कहते हैं वनों में राक्षस रहते हैं, किंतु वनों में वन्य प्राणी भी रहते हैं और सांप भी एक वन्य प्राणी है। किंतु ये नाग किसकी तपस्या कर रहा है? सर्पश्री कृपया शीघ्र आकर दर्शन दे। क्या पुत्र को पिता के दर्शन हेतु भी घंटों प्रतीक्षा करनी होगी? बांकेलाल भी तेजी से उसी ओर आ रहा था। ऋषि कजरा मोहब्बत वाला ने कहा था कि अगर मैं वन में जाकर एक पत्थर उठाकर उसे फेंकूं तो वो पत्थर जाकर किसी प्राणी की टाट पर टकराएगा, तब वही प्राणी मुझे एक वरदान देगा जिससे मेरी एक इच्छा पूर्ण होगी। ही ही आ चीख की आवाज़, लगता है पत्थर प्राणी की टाट पर जा लगा है। आ, वो मारा, अगर मारा, मगर मारा किसने? ही ही अरे मेरा फेंका पत्थर एक सांप को लगा है। उस नेवले की नज़र भी बांकेलाल पर पड़ गई। ओ, तो तुमने ही वो पत्थर फेंक कर मेरे शत्रु का काम तमाम किया है। <laughs> नेवला मनुष्यों की भांति कैसे बोल रहा है? हैरान ना हो मानव, मैं नेवला लोक का राजकुमार नल हूँ और ये दुष्ट जो यहाँ मरा पड़ा है नागलोक का राजकुमार नगाड़ा है। हम नेवलों और सांपों की शत्रुता तो जग प्रसिद्ध है, किंतु अगर आज तुम्हारा फेंका पत्थर इसकी टाट पर आकर न लगता तो यह अवश्य मुझे मार डालता, क्योंकि आज मेरा कड़वा चौथ का व्रत है। तुम्हारे यहाँ ये व्रत स्त्रियाँ स्त्रियाँ रखती हैं, मगर हमारे यहाँ पुरुष। इस दिन लड़ाई झगड़ा वर्जित होता है ताकि पुरुष कम से कम एक दिन तो चैन से रह सके। अबे बक बक मत कर, वरदान दे वरदान। मानव, मैं तुझ पर प्रसन्न हुआ और नेवले जब किसी पर प्रसन्न होते हैं तो उसे वरदान अवश्य देते हैं। नहीं नहीं, मैंने तो जो किया अपना फ़र्ज समझकर किया, वरदान की क्या ज़रूरत है। हे हे हे, मैं ज़बरदस्ती वरदान नहीं देता। अगर तू वरदान नहीं लेना चाहता तो फिर ठीक है, अप्पा हुड़ चल देंगे। नहीं नहीं, ठहरिए ठहरिए, मैं भी किसी की इच्छा का अनादर नहीं करता। आप वरदान देना चाहते हो तो अवश्य देकर जाइए। हे हे, तो फिर ठीक है मानव, मैं तुझे सर्पों को सम्मोहित करने की शक्ति देता हूँ, किंतु तू अधिक से अधिक दो सर्पों को ही एक बार सम्मोहित कर पाएगा। अब पकड़िए वशीकरण तिनका। अपनी नाक में तिनका करने के बाद जैसे ही तुझे छींक आएगी सर्प सम्मोहित हो जाएगा। हाँ हाँ, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद नल। तिनका संभाल कर जेब में रखने के बाद बांकेलाल किसी सर्प की खोज में आगे बढ़ चला। सर्प सम्मोहित होने के बाद मेरा आदेश जरूर मानेगा और मैं तो उसे एक ही आदेश दूंगा। <laughs> कुटिलता से मुस्कुराते बांकेलाल की आंखों के आगे विक्रम सिंह की तस्वीर नाच उठी थी। इधर सर्पपुत्र की तपस्या पूर्ण हुई। हुड़ अखा खोल पुत्र, विष फुस, देख तेरे पिताश्री आ गए, अब आंखें खोलो पुत्र। पाए लागू पिताश्री। पुत्रा, पाए लागू नहीं कहते, क्योंकि हम सर्पों के पांव नहीं होते, हमारी तो पूंछ होती है, सर्प पूंछ लागू कहते हैं। ठीक है पिता सर्पश्री, भविष्य में यही कहा करूँगा।
पुत्रा, अब पता कि मुझे क्यों बुलाया? तुझे तो पता ही है कि मैं भगवान शंकर के कंठ का नाग हूँ। उनसे थोड़ी देर के लिए भी अलग नहीं हो सकता, इसलिए तो मैंने अपनी सारी बिरादरी पृथ्वी पर ही छोड़ रखी है, ताकि मुझे रिश्तेदारी में आना जाना ना पड़े। हे हे। और जब तेरी पुकार मेरे कानों में पड़ी तो पुत्र मोह में फंसकर मैं बड़ी मुश्किल से यहाँ पाया हूँ। वो भी इसलिए क्योंकि शंकर भगवान अपने भक्तों की सुध लेने के लिए ध्यान की मुद्रा में बैठे थे। मैं अवसर देखकर उन्हें बिना बताई खिसक आया। अब तू जल्दी से बता कि तूने मुझे इतनी दया, याचना और तपस्या करके यहाँ आने पर विवश क्यों किया है? हे पिता सर्पश्री, मैंने केचली जाति के एक सरपड़ी से विवाह कर लिया है, किंतु बिरादरी की सरपड़ी से शादी न करने के कारण सर्प गुरु ने रुष्ट होकर मुझे शाप दे दिया है कि जब तक मेरे विष से किसी स्थूल काय व्यक्ति की मृत्यु नहीं हो जाती, तब तक मैं पिता नहीं बन सकता। विशालगढ़ में एक ही स्थूल काय व्यक्ति है और वह है यहाँ का राजा विक्रम सिंह। लेकिन समस्या यह है कि अगर मैं उसे डसूँगा तो राजवैद्य उसका उपचार करके उसे ठीक कर लेगा। शायद यही सोचकर ही सर्पगुरु ने मुझे ऐसा शाप दिया है। और अगर मोटा ठीक हो गया तो मैं पिता नहीं बन पाऊँगा। और एक दूसरे शाप के कारण अगर मैं पिता ना बन पाया तो आपकी कुलवधु की मृत्यु एक सप्ताह के भीतर ही हो जाएगी और मेरी और आपकी कैचुली उतरना बंद हो जाएगी। और अगर केचुली उतरना बंद हो गई तो केचुली के अंदर हमारी त्वचा सड़ने लगेगी, जिससे खुजालू नामक भयंकर रोग हो जाएगा। केचुली ना उतरने के कारण हम खुजली भी नहीं कर पाएंगे। आप मुझे ऐसा वरदान दें कि अगर मैं मोटे को डसूं तो वो बचने ना पाए। हे, मैं तुझे वरदान तो दे दूंगा, किंतु अगर तू बेवजह किसी को डसेगा तो मेरा वरदान तुझे नहीं लगेगा। डसने का कोई ना कोई कारण अवश्य होना चाहिए। हम्म, तथास्तु, अब मैं पिता बन सकूंगा। वरदान देने के बाद, अच्छा तो पुत्र, अब मैं चलता हूँ। अगर भगवान शंकर को पता चल गया कि मैं उनके कंठे से गायब हूँ तो वे क्रोधित होंगे। ठीक है पिताश्री, मैं भी चलता हूँ और आपकी बहू वैशाली को यह खुशखबरी सुनाता हूँ। किंतु उनका दुर्भाग्य था कि ऐन उसी समय बांकेलाल की निगाह दोनों नागों पर पड़ गई। वाह, एक नहीं दो दो नाग। बांके ने तुरंत वशीकरण तिनका नाक में डाला। जल्दी से नाक में तिनका करूं। ही अपनी नाक में तिनका करते ही बांके को जोरदार छींक आई। आछू! वशीकरण तिनका तो हो गया गायब। छींक की तरंगें दूर तक फैल गईं और वो दोनों नाग भी उनके लपेटे में आ गए। अरे, मैं कैलाश पर्वत की ओर अंतर्धान नहीं हो पा रहा, मैं भी आगे नहीं रेंग पा रहा। बांकेलाल आगे बढ़ाया, मेरा नाम बांकेलाल है, अब तुम दोनों नाग मेरे गुलाम हो और वही करोगे जो मैं चाहूँगा। <laughs> हम आपके गुलाम हैं। ये हमें क्या हुआ? हम इसका आदेश मानने पर विवश क्यों लग रहे हैं? ये मेरे गुलाम बने भी हैं या नहीं, ये कैसे पता चले? ये पता करने का तो बहुत आसान तरीका है। बांकेलाल वहीं पर टांगे पसार कर बैठ गया। चलो मेरी टांगे दबाओ। हिस फुस जो हुक्म स्वामी। पिताश्री, ये सब क्या हो रहा है? हम इस मानव का आदेश क्यों मान रहे हैं? ये रहस्य तो मेरी भी समझ में नहीं आया। और ये देखकर बांकेलाल की प्रसन्नता का ठिकाना ना रहा। अरे वाह, टांगे दबाने के लिए इनके हाथ तो है नहीं, इसलिए ये मेरी टांगों को जकड़ कर दबा रहे हैं।
बन गया काम। दोनों नाग मेरे वशीभूत हो गए। वो मारा पापड़ वाले को। अब मैं इन्हें पकड़कर फ़िलहाल अपने कुर्ते की जेबों में रख लेता हूँ। मैं चलता हूँ महल। फिर अवसर पाते ही मैं इन नागों को मोटे को डसने का आदेश दूँगा। मोटे को। कैलाश पर्वत पर ध्यान की मुद्रा में बैठे शंकर भगवान की निगाहें अपनी कठोर तपस्या कर रहे एक ऋषि पर पड़ी। अगर इस मशाल के बुझने से पहले तुम प्रकट नहीं हुए भगवान तो मैं इस अत्यंत विषैले सर्प से खुद को डसवा लूँगा और तब मेरी हत्या का पाप आपको ही लगेगा। वो तो ठीक है बस, किंतु तू गीली धोती पहनकर मेरी तपस्या क्यों कर रहा है? अरे शंकर भगवान आप आ गए? हे हे तूने मेरे प्रश्न का उत्तर नहीं दिया बस। हे हे। आप तो अंतर्यामी हैं भगवान। खैर, तेरे बताए बिना भी मैं समझ गया। तूने सांप पकड़ तो लिया, मगर ये तुझे डस ना ले, इसी वजह से तेरी धोती बार बार गीली हो रही है। सहसा शंकर भगवान चौंक पड़े। अरे, इस ऋषि के पैरों के नाखून इतने बड़े बड़े कैसे हैं? संसार में ऐसे नाखून तो बागी सर्प राक्षस नक के ही हैं, जो अपना रूप परिवर्तित करने में माहिर था और रूप परिवर्तित करके नेवलों को सताता था। तब मैंने ही इसे ये शाप दिया था कि ये अपने पाँव के नाखून परिवर्तित नहीं कर पाएगा, ताकि नेवले इसके नखों से इसकी पहचान कर लें और धोखा ना खाएँ। अपने नखों को छुपाने के लिए इसने उन्हें रंगा, रंग रखा था, किंतु बार बार धोती गीली होने से वो रंग उतर गया है और इसकी असलियत मेरे सामने आ गई है। किंतु होड़ अप्पा की हो, क्योंकि इस दुष्ट ने मुझसे पहले पार्वती को प्रसन्न करके उनसे यह वरदान ले लिया है कि ये एक बार जब भी मेरी तपस्या करेगा तो मुझे प्रकट होकर इसे इच्छित वरदान देना ही होगा। और मुझे मालूम है कि ये मुझसे मेरा त्रिशूल मांगेगा, और अगर ये मांगेगा तो मुझे इसे त्रिशूल देना भी पड़ेगा, और अगर मैंने इसे त्रिशूल दे दिया तो मुझे मालूम है कि ये उससे क्या काम लेगा। ये मेरे त्रिशूल की विध्वंसक शक्ति के बल पर नेवला लोक का राजा बनने निकल पड़ेगा। उसके बाद फिर इसका निशाना बनेंगे तीनों लोक। केवल एक ही स्थिति मुझे इस धर्म संकट से बचा सकती है, और वो ये कि ये दुष्ट मुझसे वरदान ना मांगे। मगर ये दुष्ट पापी ऐसा करेगा नहीं। पंगा ते पै गया ही। हुड़ फेर तुआडा की हो भगवान शंकर जी। ये मुझे घूर घूर के क्यों देख रहा है? कौन है तू बहरूपिये? आए, बहरूपिया? मैं बहरूपिया? और नहीं तो क्या, मैं भगवान शंकर ही हूँ मूर्ख। बहरूपिये, तू भगवान शंकर हो ही नहीं सकता। भ, भला वो क्यों? क्योंकि शंकर भगवान के गले में कंठनाग होता है। कंठनाग? ये है तो सही। अरे कंठनाग कहाँ गया? ही ही, तेरी पोल खुल गई बहरूपिये। मैं कोई ऋषि नहीं बल्कि महाराक्षस नख हूँ। मैं जानता हूँ तुझे शंकर भगवान नहीं शंकर भगवान बनाकर भेजा होगा, ताकि उन्हें स्वयं आकर मुझे वरदान ना देना पड़े। शंकर भगवान ये रहस्य जानते हैं कि एक शाप के कारण मैं शिव जी या पार्वती के अलावा अगर किसी और से वरदान मांगूँगा तो तुरंत जल का भस्म हो जाऊँगा। मगर कंठनाग ने तुम्हारी पोल खोल दी और मैं बहरूपिये शिव जी से वरदान मांगकर भस्म होने से बच गया। हैं हैं जा जल्दी भाग जा बहरूपिये शंकर, अन्यथा इस गदा से मैं तेरी खोपड़ी से एक हज़ार टुकड़े कर डालूँगा। मैं तो तेरी तपस्या से प्रसन्न होकर तेरी इच्छा पूर्ण करने आया था। सोच ले, तू मुझे जाने के लिए कह रहा है। अगर मैं चला गया तो तुझे एक बार फिर मेरी कठोर तपस्या करनी पड़ेगी, और यह भी हो सकता है कि इस बार मैं ना भी आऊँ, फिर तेरा की होगा।
शंकर भगवान तुरंत अंतर्धान हो गए। चलो अच्छा हुआ, मैं इस दुष्ट को वरदान देने से बच गया। ही ही। भयरूपी शंकर से वर मांगकर मैं भस्म होने से बच गया, किंतु अब मुझे फिर से तपस्या करनी होगी और ऐसा मेरे कंठनाग के कारण हुआ। अब प्रश्न ये उत्पन्न होता है कि कंठनाग मेरी अनुमति के बिना अचानक कहाँ चला गया? त्रिलोकी को यह पता चलते देर नहीं लगी। ओह, वो रहा कंठनाग, ये तो मेरे भक्त बाकेलाल के हाथ में थमे उस पिटारे में। ओह, बाकेलाल ने मेरे कंठनाग को पिटारे में कैद कर रखा है। शंकर भगवान तुरंत बाकेलाल के कक्ष में प्रकट हुए। इसे मैं जाने से नहीं रोकूंगा। अब मैं देख कर आता हूँ कि मोटा कहाँ है, ताकि इनमें से एक नाग को मैं विक्रम सिंह के डसने का आदेश दे सकूँ। शंकर भगवान ने उस पिटारे को खोला। भगवान के स्पर्श के साथ ही कंठनाग पर हुआ वशीकरण तिनके का सम्मोहन भी टूट गया। कंठनाग, भगवान, आप कृपया मुझे क्षमा करें भगवान, पुत्र मोह में फंसकर मैं आपकी अनुमति के बिना अपने पुत्र की इच्छा पूर्ण करने चला आया था। तुम्हारी इस हरकत से आज तीनों लोगों का हित होने से बच गया। इस बात पर मेरा तुम पर से सारा क्रोध पानी बनकर बह गया है कंठनाग। अगर बाकेलाल तुम्हें कैद ना करता तो शायद तुम मेरे गले में उस समय आ भी चुके होते, जब दुष्ट राक्षस नक मुझे शंकर भगवान ही नहीं मान रहा था। मैं बाकेलाल पर भी प्रसन्न हूँ। तुम तो चलो मेरे कंठ पर। बाकेलाल, मैं तुम्हें यह वरदान देता हूँ कि जब तुम जब भी किसी विषैले सर्प के डसे व्यक्ति के सामने जाओगे तो उसको चढ़ा सारा विष उसके शरीर से उतरकर तुम्हारे गले में इकट्ठा हो जाएगा और तुम भी कुछ समय के लिए मेरी तरह नीलकंठ हो जाओगे। फिर उस विष से छुटकारा तुम्हें किसी दुष्ट का संहार करके ही मिलेगा। मेरा पुत्र राजा विक्रम सिंह को डसना चाहता था, वो बिल्कुल ठीक स्थान पर आ गया। अब मुझे उसकी फिक्र नहीं करनी। वो तो अपनी ही धुन में था कि उफ, यहाँ तो बहुत फिसलन है। बाकेलाल को पता भी नहीं चला था कि भगवान शंकर ने उस पर प्रसन्न होकर उसे क्या वरदान दे दिया था। सैनिकों को इस बेहूदगी से हंसता देखकर बाकेलाल ने क्रोधित होते हुए उठने की चेष्टा की, मगर फिर फिसल गया। खामोश, तुम्हारी ये जरूरत आ! इस बार चेहरा फर्श से टकराते ही बाकेलाल की नाक से सारा शैतानी तुरंत सूंघ ली। तो तुम लोगों ने यहाँ पर सरसों का तेल फैलाकर फिसलन पैदा की है कमबख्तो। बाकेलाल से यह हंसी तुम्हें बहुत महंगी पड़ेगी। मैं कहता हूँ बंद करो अपनी यह मनुष्य हंसी और मुझे सहारा देकर खड़ा करो, नहीं तो एक एक की खाल कोड़े से खिंचवा दूंगा। बाकेलाल जी, कोई आपको सहारा देने में फिसलन पर कैसे पहुंचेगा? आपको अपना कुर्ता उतारकर स्वयं मछली की तरह तैरते फिसलते हुए इस ओर आना पड़ेगा। बाकेलाल समझ गया कि उसे उस सैनिक का कहना मान लेना चाहिए। कमबख्तों, अपनी खालें कोड़ों से खिंचवाने के लिए तैयार हो जाओ, बाकेलाल आ रहा है। फिसल फिसल। फिर जैसे ही बाकेलाल तीव्र गति से पास आया, सभी सैनिक उसके आगे से हट गए और अरे कमबख्तों, मैं तो सोच रहा था तुम मुझे पकड़ लोगे, मगर तुम तो दीवार के आगे से हट गए। दंड देना बाकेलाल के हाथ में नहीं था, उसके लिए सेनापति का वहां होना आवश्यक था। सेनापति, सेनापति, अरे कमबख्त कहाँ मर गया?
घबराओ नहीं बाकेलाल, मैं राजवैद्य को ले आया हूँ। मगर तुम्हें कैसे पता लगा कि मुझे राजवैद्य की राजवैद्य की आवश्यकता है? वो तुम्हारे सिर पर बना घूमड़ देखकर। मगर ये तो पहले बना है और तुमने बाद में देखा है। घबराओ नहीं बाकेलाल, मैं दवा मल देता हूँ, ये अभी बैठ जाएगा। दवा मैंने मल दी है, अब तुम थोड़ी देर बाहर घास पर जहाँ मैं बताओ, बताऊँगा वहाँ लेट जाओ। सिर को भी ज़मीन पर ही रखना ज़रूरी है। यहाँ लेट जाओ, यहाँ की घास नरम है। हाँ बाकेलाल, यहाँ पर चींटों की बाम्बी भी नहीं है। म, मगर तुम बिल्कुल भी फिक्र मत करो बाकेलाल, मैं उन निकम्मे व शैतान सैनिकों को चुन चुन कर दंड दूँगा जिनके कारण तुम्हारी ऐसी हालत हुई। उन्हें फर्श पर तेल नहीं चुपड़ना चाहिए था। म, मगर अभी ये बातें तो मैंने तुम्हें पता ही नहीं, फिर तुम्हें पता कैसे लगी? और ये मेरे कानों पर क्या चढ़ रहा है? <laughs> ओ, इसका मतलब लाल चीटों ने बाम्बी से निकलकर तुम्हारे सिर पर राजवैद्य द्वारा लगाए गए शहद की ओर बढ़ना शुरू कर दिया है। क्या चीटे? हाँ बाकेलाल, घूमड़ का इलाज यही होता है, घबराओ नहीं। घूमड़ पर मैंने जो शहद मला था उसके साथ खूंखार चीटे तुम्हारा घूमड़ भी खा जाएंगे। नहीं आ, चीटे मुझे भी काट रहे हैं। क्या तुम्हें भी काट रहे हैं? ओ, ये तो मैंने सोचा ही नहीं था कि ये तुम्हें भी काटेंगे। चिटर चिटर, अबे पानी में कूदने की ऐसी भी क्या जल्दी थी, कम से कम शहद तो चाटने देता। भाइयों, इसके नंगे शरीर में दांत धंसाकर बुरी तरह से चिपट जाओ, वरना हम पानी में डूब जाएंगे। यम यम छपाक। पानी पानी में चींटों से छुटकारा पाकर बाकेलाल किसी प्रकार सरोवर से बाहर निकला। सेनापति के बच्चे, मैं समझ गया कि इस खेल में जो मेरी समझ में अभी नहीं आ रहा है, तू भी सभी सैनिकों के साथ मिला हुआ है। <laughs> तेरा हिसाब तो मैं महाराज के हाथों करवाऊंगा। कर बाकेलाल, कम से कम कुर्ता तो पहन लो। हे वाह, मज़ा आ गया। बाकेलाल राजा विक्रम सिंह के बारे में पूछता पाछता सीधे राज दरबार में जा पहुंचा। महाराज, मेरा ऐसा घोर अपमान आज से पहले यहाँ कभी नहीं हुआ। अरे महाराज तो यहाँ पर है ही नहीं। बाकेलाल, इधर आकर आराम से बैठो और बताओ कि आखिर हुआ क्या। बाकेलाल जैसे ही उस आसन पर बैठा, वो कड़कड़ करता टूट कर टुकड़े टुकड़े हो गया। बाकेलाल, बैठने की इतनी भी क्या जल्दी थी? कड़ आ, कम से कम देख तो लेते कि सिंहासन की पिछली टांग टूटी हुई तो नहीं है। बाकेलाल का क्रोध बढ़ता ही चला जा रहा था। आज तुम सबकी खैर नहीं, महाराज से कहकर तुम सबको महल से न निकलवाया तो मेरा नाम भी बाकेलाल नहीं। बाकेलाल महारानी स्वर्णलता के कक्ष की ओर बढ़ा। मोटा वहीं पर होगा, मगर आखिर ये मेरे साथ हो क्या रहा है? महल में सबके सब अजीब अजीब हरकतें कर रहे हैं, क्या सब पागल हो चुके हैं? बाकेलाल अभी रानी स्वर्णलता के कक्ष के पास पहुंचा ही था कि यहाँ तो जंगली भैंसा, मेरा मतलब विक्रम सिंह रहता है। आ, ये जंगली सुअर महारानी के कक्ष में क्या कर रहा था? रानी स्वर्णलता भी बड़ी तेजी से कक्ष से बाहर निकली। बाकेलाल, पकड़ो उसे, उसकी थूथन पर जो अशरफी चिपकी है, अगर वो उसे अपने स्वामी बड़े सुअर के पास ले जाने में सफल हो गया तो अनर्थ हो जाएगा। पूरा विशालगढ़ उसका गुलाम बन जाएगा और सुअर हम पर राज करेंगे। मैं तो उसी से परेशान हूँ जो पहले से ही राज कर रहा है।
अब दूसरे को बर्दाश्त नहीं कर सकता। आप फ़िक्र ना करें महारानी जी, वो जंगली सुअर मेरे हाथों बचेगा नहीं। भागते भागते बाकेलाल ने एक सैनिक के हाथ से तलवार भी छीन ली थी। आखिर इस अशरफी का क्या रहस्य है? ऐसी अशरफी महारानी के पास कहाँ से आई? कहीं महारानी भी तो मेरे साथ प्रयास नहीं कर रही? प्राक चाहे ये प्रयास ही क्यों ना हो, मगर विशालगढ़ के राज सिंहासन के प्रश्न पर मैं कोई खतरा नहीं उठा सकता। अरे ये क्या? सुअर उछलकर उस घोड़े की पीठ पर चढ़ गया। चल मेरे घोड़े, टिक टिक टिक। घोड़ा तो तेज भाग रहा है, उसका पीछा करने के लिए मुझे भी घोड़े की ज़रूरत है। टिकट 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 टिकट। बाके ने भी अपना दौड़ाया घोड़ा। चल मेरे घोड़े, टिक टिक। बाकेलाल ने जल्दी सुअर को ज़्यादा बोचा। घोड़ा रोक, वरना गर्दन काट दूँगा। नहीं, मैं घोड़ा रोकता हूँ। ये तो मैं तुझसे बाद में पूछूँगा कि तू कौन है। पहले ये बता कि महारानी जी की वो अशरफी कहाँ है जो तेरी थूथन पर चिपकी हुई थी? वो वो अशरफी तो मैं निकल गया था और मैंने रास्ते में जो लीद की थी वो अब उसी में मिलेगी। तभी सैनिक भी वहाँ पहुँचे। सैनिकों, पकड़ लो इसे। सुअर की खाल में ये कोई बहरूप या मानव ही है। बाके लाल ने घोड़ा मोड़ा और लीद की तलाश करता हुआ एक स्थान पर लीद देखकर रुक गया। हाँ ये रही लीद। कमबख्त पूरी तैयारी के साथ आया था ताकि अगर पकड़ा जाने वाला हो तो अशरफी को लीद में डालकर उसे रास्ते में गिरा सके। मुझे तो लीद देखते ही ये रहस्य समझ जाना चाहिए था, क्योंकि वो सुअर की नहीं, घोड़े की लीद थी, जो सुअर कर ही नहीं सकता था। तभी वहाँ गूंजे ठहाकों को सुनकर बाके ने चौंक कर उस ओर देखा। <laughs> ये सब हंस क्यों रहे हैं? महाराज, आप सब हंस क्यों रहे हैं? <laughs> बाके, तुम जिस अशरफी की खोज में लीद में कर रहे हो, वो तो वहाँ पर है ही नहीं। <laughs> क्या मतलब महारानी जी? मैं महारानी जी के कहने पर ही सुअर की खाल पहनकर दौड़ा था। हे हे हे। हाँ बाकीलाल, आज हास परिहास दिवस मनाया जा रहा है। तुम्हें इस दिवस की जानकारी नहीं थी, इसलिए सब तुम्हें ही मूर्ख बनाने में लगे रहे। हास परिहास दिवस? ओ, अब समझ में आया सारा चक्कर। बाकीलाल, असलियत जानकर अब तो तुम्हें भी हंसकर हास प्रयास में हमारा साथ देना चाहिए। हाँ हाँ क्यों नहीं? <laughs> बच्चियों, तुमने बाकीलाल के साथ जो हरकतें की हैं, उसकी सज़ा तुम्हें ज़रूर मिलेगी। <laughs> और सबसे पहले बारी है मोटे मुच्छड़ की। <laughs> अच्छा भाई बाके, मैं तो चला, अब अपने कक्ष में विश्राम करने। बाके तुरंत अपने कक्ष में पहुंचा। अब शुरू होता है मेरा काम। <laughs> आज हास प्रयास दिवस होने के कारण तो मेरा काम और भी आसान हो गया। मैं इस पिटारे में मौजूद सांप ले जाकर महाराज के कक्ष में छोड़ दूंगा और अगर कोई मुझे ऐसा करते हुए देख लेगा तो कह दूंगा कि मैं तो मजाक कर रहा था। <laughs> म- मगर पिटारे में से सांप कहाँ गया? कोई चिट्ठी पत्री भी छोड़कर नहीं गया। जल्दी से दूसरे पिटारे की भी जांच करूं। गनीमत थी कि दूसरे पिटारे में सांप मौजूद था। एक भाग गया, मगर शुक्र है एक मौजूद है। बाके ने सर्प को अपने वस्त्रों में छुपा लिया और अब जल्दी से इसे मैं मोटे के कमरे में छोड़ आता हूँ। राजा विक्रम सिंह के कक्ष के पास पहुंचकर, इस कमरे में जो मोटा सा मुच्छड़ सा और मनु सा मानव है, तो मैं उसे डसना है। हैं, हैं, यही तो मैं भी चाहता हूँ। हैं, हैं, फुस, फुस।
बाकेलाल ने सांप को खिड़की पर छोड़ दिया। ये गया सांप अंदर। अरे बाकेलाल क्या कर रहा है? बाकेलाल को संदिग्ध अवस्था में देखकर सेनापति का दिमाग रहस्य से भर गया था। बाकेलाल ने महाराज के कक्ष में क्या फेंका है? इस तरह से तो सांप को फेंका जाता है। तो क्या बाकेलाल ने महाराज के कक्ष में सांप को फेंका है? सांप का नाम ज़ुबान पर आती सेनापति ने गला फाड़कर चीखना शुरू कर दिया। सांप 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 सांप! बेड़ा गर्क, इसने मुझे सांप अंदर फेंकते हुए देख लिया है। सेनापति जी, कहाँ है सांप? वो वहाँ महाराज के कक्ष में ये सांप महाराज के कक्ष में है तो आप क्यों चीख रहे हैं? चीखना तो महाराज को चाहिए। आ! लो, महाराज भी चीख पड़े। महाराज को सांप ने काट लिया। सेनापति ने रोका बाकेलाल का रास्ता। बाकेलाल, तुम कहाँ चले? मैंने तुम्हें सांप फेंकते हुए देखा है। अगर महाराज को कुछ हो गया तो तुम्हें फांसी की सजा मिलेगी। मगर मैं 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 सेनापति, हट पीछे, मुझे जाने दे। इधर सैनिक राजा के कक्ष में पहुँचे। महाराज, आप चीखे क्यों थे? मुझे पता नहीं था कि मेरे पाँव के पास सांप बैठा है। मैंने जैसी करवट ली, मेरा भारी पाँव सांप के ऊपर पड़ गया और मुझे उस सांप ने काट लिया है। मैं बिना वजह उसे, मैंने बिना वजह उसे नहीं काटा। अप्पा हुड़ चल देंगे। यहाँ तो कोई भी नहीं है, सांप नाली के रास्ते भाग गया। वो सांप तो भाग गया, मगर असली का पता चल गया महाराज। उस सांप को बाकेलाल ने फेंका था। क्या बाकेलाल ने? जी हाँ महाराज, मैंने जैसे ही बाकेलाल को रंगे हाथों पकड़ना चाहा तो वो मुझे धक्का देकर भाग गया। अगर ऐसी बात है तो वो बचकर कहाँ जाएगा, मगर पहले मुझे तो बचाओ। थोड़ी देर में वहाँ रानी भी रोती हुई आ पहुँची और राजवैद भी। राजवैद, महाराज महाराज को बचाओ, महाराज को कुछ हो गया तो तुम्हें भी सांप से कटा दूँगी। विष के प्रभाव से मेरी एक टांग नीली हो गई। मैं इसे फिर से पीली कर दूँगा महाराज। हे ये लीजिए महाराज, ये कांटा लगा औषधि पीते ही सारा विष सांप के कांटे के स्थान से ही बाहर निकल जाएगा। हे हे अगर नहीं निकला तो तू महल से निकल जाएगा। मेरी तो दूसरी टांग भी नीली होनी शुरू हो गई। लगता है सांप अत्यंत विषैला था। महाराज की कमर पर कसकर रस्सी बाँध दो ताकि विष कमर से ऊपर ना जाए। तब तक मैं और भी ज़्यादा असरकारक बम्बे वो बीटी का घोल तैयार करता हूँ। रस्सी बांधने की ज़रूरत नहीं है, महाराज के पजामे के नाड़े को ही और ज़्यादा कस दो। गुस्से में सेनापति बाकेलाल को पकड़ लाने के लिए निकल गया, जबकि ये लीजिए महाराज, तुरंत असरकारक बम्बे बोबूटी का घोल पी लीजिए। विष का प्रभाव तो पेट पर पहुँच गया, मेरा पेट नीला पड़ गया। लगता है कमर पर नाड़ा कसने में कोई कसर रह गई है। रस्सी छाती पर बांधो, वरना विष का प्रभाव और ऊपर चला जाएगा। ये लीजिए महाराज, ये अड़ंगा बूटी विष के रास्ते में अड़ंगा लगाने के लिए होती है। आप कुर्ता तो पहले ही उतार दिया है, अब इससे आपका विष भी उतर जाएगा। हे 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 ग्लू। महाराज की छाती भी नीली पड़ गई। हाय हुड़की होगा। तुमसे रस्सी कसकर नहीं बंध रही, तभी विष को ऊपर खिसकने का मार्ग मिल रहा है। रस्सी और ऊपर करके इस बार और कसकर बांधो। मगर और ऊपर तो गर्दन है। राजवैद के बच्चे, अब क्या गर्दन पर कसेगा रस्सी? महाराज, फिर तो अगर आपको कुछ भजन याद हो तो उनका गान कर लें, क्योंकि विष जब गर्दन से ऊपर चला जाएगा तो वो समय भजनों का ही होते हैं। ही।
इसका मतलब अब कुछ नहीं हो सकेगा। मेरा अंतिम समय आ गया। महाराज, अगर आपकी कोई अंतिम इच्छा हो तो वो बता दो। मेरी अंतिम इच्छा यह है कि मरने से पहले मैं दुष्ट बांकेलाल को अपने हाथों से मृत्यु दंड दूँ, जिसने सांप से मेरी काटी काटी करा दी। तो दंड है महाराज, बांकेलाल को मैं पकड़ लाया हूँ। यह इस पिटारे को ठिकाने लगाने की चेष्टा कर रहा था, जिसमें वो सांप बंद था। बांकेलाल, हुड़ तेरा की होगा? वो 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 वो, वो महाराज, मैं तो मैं तो मज़ाक कर रहा था। खास मानू खानिया, सांप काटे का मज़ाक भी कोई करता है? म, मगर तेरा बेड़ा गर्क तो हो ही गया बांकेलाल। तभी शंकर भगवान के वरदान के कारण विक्रम सिंह का सारा जहर उतरकर बांके के गले में चला गया। अरे ये क्या, महाराज का सारा विष उतरकर बांकेलाल के गले में चला गया? वही तो मेरी समझ में नहीं आ रहा कि विष मोटे के शरीर से उतरकर मेरे गले में क्यों आ गया। हाँ, महाराज के शरीर के बजाय अब बांकेलाल का गला नीला हो गया, यानी कि मैं ठीक हो गया। बांकेलाल, ये कैसा रहस्य है? इसका मतलब विष का असर अब बांकेलाल पर होगा। आखिर भगवान ने मेरी सुनी ली। ही। बांकेलाल, तुझे कुछ हो हो तो नहीं रहा? वो तो तब होता जब तू मर जाता मोटे। कर। बांकेलाल, इतना तो अब मैं समझ ही गया हूँ कि मुझे सांप से कटवाने में अवश्य तुम्हारा कोई प्रायोजन है, अन्यथा तुम भला मुझे सांप की काटी काटी क्यों करवाते, वो भी विषैले सर्प की। बांकेलाल, मुझे क्षमा कर दो, मैं भी तुम्हारे बारे में न जाने क्या क्या कह और सोच गई थी, किंतु अब वो रहस्य तो बताओ। वो रहस्य है मेरी फूटी किस्मत। शायद बांकेलाल अभी वो रहस्य हमें नहीं बताना चाहता महाराज, मगर इसके गले पर चढ़ा विष तो थोड़ी देर में इसके प्राण हर लेगा, फिर वह रहस्य हमें कैसे पता चलेगा? बांकेलाल, तुम्हारी कोई आखिरी इच्छा हो तो बताओ। हे हे। महाराज, बांकेलाल को इस अवस्था में बहुत देर हो चुकी है, अब तक तो इसे मर जाना चाहिए था, और अगर ये नहीं मरा तो अब भी नहीं मरेगा। इसकी नाड़ी बिल्कुल ठीक चल रही है। इसका मतलब हुआ कि बांकेलाल अब विष को धारण करके हो गया है। नीलकंठ बांकेलाल। नीलकंठ भगवान शंकर ने ही अपने परम भक्त बांकेलाल को यह दिव्य रूप प्रदान किया है। जय हो भोले शंकर की। राजा विक्रम सिंह के प्राण बच जाने की खुशी में महल में जश्न और दावत का इंतजाम किया गया, मगर बांकेलाल की चिंता थी कि बढ़ती ही जा रही थी। जब तक ये विष मेरे गले में अटका रहेगा तब तक मेरी सांस भी अटकी रहेगी। आखिर समझ में क्यों नहीं आ रहा कि ये विष मेरे गले में क्यों अटक गया है। बाके बहाना बनाकर दावत से उठ गया। क्या पता ये विष धीरे धीरे मेरे प्राण ले रहा हो, लेकिन अगर मैं मोटे को मारे बिना ही मर गया तो मेरी आत्मा को स्वर्ग में कभी चैन नहीं मिलेगा। बांकेलाल, मेरी ओर से ये लड्डू लेते जाओ। हे, मना मत करना, तुमने महाराज के प्राण बचाए हैं, मैं बहुत खुश हूँ। ठीक है हलवाई देसी चंद। बाके थोड़ा आगे बढ़कर लड्डुओं को फेंकने ही वाला था कि उसके खुराफाती दिमाग ने उसे ऐसा करने से रोक दिया। ठहरो बांकेलाल, इन्हें फेंको मत। अगर तुम इनमें जहर मिलाकर इन्हें मोहक सिंह को खिला दो तो उसे दुनिया की कोई ताकत नहीं बचा पाएगी। राजकुमार की मृत्यु का समाचार सुनकर सदमे से पहले रानी मरेगी, फिर रानी के सदमे से मुच्छड़। मनी मन ये योजना बनाकर बांकेलाल अपने कक्ष में पहुंचा और ये मिलाया मैंने लड्डुओं में विषैली पत्तियों का रस। और बेटा मोहक सिंह, मैं कब से तुम्हें ही ढूंढ रहा था। क्या आप मु, आप मुझे क्यों ढूंढ रहे थे बांकेलाल चाचा?
आज खुशी का अवसर है, मैं तुम्हारे लिए लड्डू लाया हूँ भतीजे। लड्डू? वाह तो फिर लाओ। नहीं पुत्र, यहाँ नहीं। तुम मेरे साथ आओ। शोर शराबे से दूर कहीं एकांत में बैठकर हम दोनों ये लड्डू खाएँगे। ये बाकेलाल राजकुमार मोहक सिंह को कहाँ ले जा रहा है? बाकेलाल एक घोड़े पर बैठकर वन में जा पहुँचा। हाँ ये स्थान लड्डू खाने के लिए बिल्कुल उपयुक्त है। <laughs> दोनों घोड़े से नीचे उतर आए। भतीजे, ये लो लड्डू की थैली। पहले तुम खा लो, फिर मैं खाऊँगा। <laughs> बाकेलाल, लड्डू खिलाने के लिए मोहक सिंह को महल से इतनी दूर यहाँ वन में क्यों लाया है? सेनापति भी उनका पीछा करता हुआ वहाँ पहुँच गया था। बाकी चाचा, मुझे तो ये बात समझ में नहीं आई कि इस स्थान में ऐसी कौन सी बात है जो आप मुझे यहाँ लड्डू खिलाने लाए हो। कहीं इन लड्डू में जहर तो नहीं मिला? तेरा सत्यानाश जाए सपोले कमका सच्चाई को कैसे ताड़ गया? बाकी चाचा, आपकी चुप्पी मेरे संदेह को मज़बूत कर रही है। अब तो ये लड्डू पहले आप ही खाएँगे। ये तो चालाक निकला, अब क्या करूँ? अगर इसने लड्डू नहीं खाए तो मेरी योजना की टांग टूट जाएगी। लेकिन इससे पहले कि बाकेलाल मोहक सिंह के हाथ से लड्डू की थैली लेकर उसे खोल पाता, खबरदार! बाप रे, डाकू! डाकू झाड़िया का नाम सुनते ही लोग डर कर झाड़ियों में छिप जाते हैं। हाँ पकड़ लो राजकुमार को, कब से मेरी इस पर नज़र थी। बाकी चाचा, मुझे इन डाकुओं से बचाओ। अब तुझे चार बोरे हीरे और मोतियों के हार ही बचा सकते हैं। हाँ हाँ। बाकीलाल, जा, राजा से चार बोरे भरकर हीरे और मोतियों के हार लेकर आज सूर्यास्त से पहले काली पहाड़ी की गुफा में आ जा। हीरे जवाहरातों के बने हार दे जा और इस छोकरे को ले जा। हा हा हा। चलो साथियों, हा हा। ये डाकू तो राजकुमार को अपहृत करके ले गए। अगर इस वक्त मैं बाहर निकला तो मेरी पोल भी खुल जाएगी कि घटना स्थल पर होने के बावजूद भी मैंने डाकुओं को क्यों नहीं ललकारा। मगर ये बाकेलाल क्यों प्रसन्न हो रहा है? वो मारा। <laughs> ये तो खुशी खुशी वापस लौट रहा है। अब तो डाकू ही उसे मार डालेंगे, क्योंकि मैं हीरे मोती देने वाली बात महाराज को बताऊँगा ही नहीं। सेनापति बाकेलाल का लगातार पीछा कर रहा था। मैं तो विश्राम करता हूँ, अब सूर्यास्त के पश्चात ही उठूँगा। है, ये तो सो गया। अब अगर मैंने ये बात महाराज को बताई तो मेरी खिल्ली उड़ाएँगे कि मैं डाकुओं के हाथों मोहक सिंह को बचा नहीं पाया। अब क्या करूँ, बात नहीं बताई तो डाकू हीरे जवाहरात न मिलने के कारण राजकुमार को मार डालेंगे। क्या पता बाकेलाल के दिमाग में कोई योजना हो। मुझे ये बात अभी महाराज को नहीं बतानी चाहिए। अगर मैं वह दृश्य न देखता तो भी नहीं बता पाता। सूर्यास्त को होना ही था। महल में कोई अफरा तफरी नहीं मची। इसका मतलब बाकेलाल ने अभी तक भी वह बात महाराज को नहीं बताई है। अरे, ये तो अभी भी सो रहा है। फिर जब सेनापति ने महाराज को सारी बातें बताई तो महल में हाहाकार मच गया। क्या राजकुमार को डाकू झाड़ियाँ उठाकर ले गया और बाकेलाल ने हमें बताया भी नहीं? हाय मेरा पुत्र! किंतु तुमने मोहक सिंह को बचाया क्यों नहीं सेनापति? महाराज, मैं तो वहाँ झाड़ियों में लघु शंका के लिए गया हुआ था। मैं तो सोच रहा था कि बाकेलाल जी के रहते राजकुमार को आज भी नहीं आ सकती, किंतु मुझे क्या पता था कि बाकेलाल जी भी घर आकर चैन की नींद सो जाएँगे। वो देखिए महाराज, बाकेलाल अभी तक निश्चिंत सो रहा है। <laughs> अब आएगा मज़ा। इस बार महाराज बाकेलाल को या तो फांसी पर चढ़ा देंगे या फिर महल से निकाल देंगे।
बाकेलाल को तुरंत हिरासत में ले लो। हाय महाराज, अगर मेरे मोहक को कुछ हो गया तो मैं भी जीवित नहीं बचूँगी। अरे रे, कौन है? बाकेलाल, जो कुछ सेनापति कह रहा है, क्या वो सच है? क्या सचमुच मोहक सिंह को डाकू झाड़ियाँ उठाकर ले गया? ओ, ये कमबख्त सेनापति मेरा पीछा कब छोड़ेगा? शायद उसने मुझे मोहक सिंह के साथ जाते देखकर मेरा पीछा किया होगा। अब तो हुआ ही, अब तो हुआ ही बेड़ा गर्क। बाकेलाल, तुम जवाब क्यों नहीं दे रहे? जी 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 हाँ हाँ महाराज, फिर भी तुम आराम से चादर तान कर सो रहे थे, क्यों? बाकेलाल, डाकू झाड़िया ने तुम्हें सूर्यास्त तक का समय दिया था। अगर तुम समय रहते हमें बता देते तो हम उस शैतान को हीरे जवाहरात देकर उनसे अपना पुत्र मुक्त करवा लेते। म, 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 वो, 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 वो। सेनापति, बाकेलाल को तुरंत हिरासत में ले लो और अगर भगवान न करे मोहक सिंह को कुछ हो गया तो इस दुष्ट को तुरंत फांसी दे दी जाए। बेड़ा गर्क। मगर सेनापति के इच्छाओं पर एक बार फिर कुठाराघात हो गया। पिताश्री, माताश्री, <laughs> ये जीवित बचकर कैसे आ गया? पुत्र मोहक, तुम तो डाकुओं की कैद में थे। हाँ पुत्र, उन्होंने तुम्हें छोड़ कैसे दिया? उन्होंने मुझे नहीं छोड़ा पिताश्री, वो तो मुझे काली पहाड़ी की गुफा में ले गए थे। वहाँ पहुंचकर मुझे भूख लगी तो मैंने बाकी चाचा के दिए लड्डू खाने चाहे, मगर लड्डू देखकर डाकुओं के मुंह में ही पानी आ गया और उन्होंने मुझसे सभी लड्डू छीन लिए। भूख तो हमें भी लगी है। चारों डाकू एक एक लड्डू खा गए, अब मैं क्या खाऊंगा? मगर लड्डू खाते ही चारों डाकू भूमि पर गिरकर तड़पने लगे और उनके मुंह से नीली झाग निकलने लगी। आ, तुम्हें क्या हुआ? तब मुझे पता चला कि लड्डुओं में जहर था। जहर? इस प्रकार डाकू के मरते ही मैं वहां से भाग आया। और वो देखिए, उनकी गुफा में पड़ा सारा खजाना भी साथ ले आया। खजाना? मैंने चाही थी इस दुष्ट की मृत्यु और इसे मिला खजाना। मगर अब प्रश्न ये उठता है पिताश्री कि बाके चाचा ने मुझे जहरीले लड्डू खाने को क्यों दिए? हाँ बाकेलाल, जवाब तो। हाँ वो तेरी चाल तो पकड़ी गई बाके, अब जान बचाने के लिए कोई ना कोई तिकड़म भिड़ानी ही पड़ेगी। बाकेलाल को तिकड़म सोचनी ही पड़ी। वो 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 महाराज, आप तो जानते ही हैं कि शंकर भगवान की मुझ पर कितनी कृपा है। स्वयं शंकर भगवान ने ही मुझे ऐसा बताया था कि उन डाकुओं की मृत्यु विषैली मिठाई खाने से होगी, इसलिए मैंने मिठाई में जहर मिला दिया था। अगर ऐसी बात है चाचा, तो फिर आपने मुझे मिठाई खाने को क्यों कहा? आज हास प्रयास दिवस है ना, तो वो तो मैंने तुम्हारे साथ मजाक किया था। और अगर मैं मिठाई खा लेता तो? भगवान शंकर ने कहा था कि मैं मिठाई डाकू मोहक सिंह के हाथ से ही छीनेंगे, इसलिए मुझे पूरा विश्वास था कि तुम मिठाई नहीं खा पाओगे, अन्यथा मैं इतने आराम से लंबी तान कर थोड़ी सोता। फिर बाकी मुझे क्षमा कर दे, मैंने दुष्ट सेनापति की बातों में आकर तुम पर झूठा आरोप लगाया। सेनापति की तनख्वाह में से सौ स्वर्ण मुद्राएं काटी जाएंगी। एक पुच्ची, तुम्हारा सत्यानाश जाए डाकू। अगर मुझे पहले ही बता देते कि मैं डाकुओं में सॉरी मैं लड्डुओं में जहर तो ना मिलाता। इधर उसी समय काली पहाड़ी की गुफा में, यहाँ तो सबके सब मरे पड़े हैं। इसका मतलब मैंने मोहक सिंह के बदले हीरे जवाहरातों के बने हार प्राप्त करने की योजना बनाई थी, उसकी टांग टूट गई। क्वाक वाह, इसकी आंखें खाकर मजा आ गया।
किंतु उन हारों में से एक हीरों का हार ऐसा भी है जिसमें लंबे हीरे नागमणि द्वीप से लाए गए हैं, जिसमें लगे हीरे नागमणि द्वीप से लाए गए हैं। उन हीरो की विशेषता यह है कि अगर वो किसी बहरूपे के पास हो तो भले ही उसकी धोती गीली होती रहे, मगर उसे कोई पहचान नहीं सकता। दोबारा शंकर भगवान की तपस्या करने से पहले अब उस हार को लाने की चेष्टा मुझे ही करनी होगी। बांकेलाल भी सेनापति को सबक सिखाने की अपनी योजना पर काम शुरू कर चुका था। नागमणि हार तो मैंने चुरा लिया और उसके बदले बिल्कुल वैसा ही हर खजाने में रख भी दिया। अब इसे ले जाकर मैं रख देता हूँ कमबख्त सेनापति के कक्ष में। ये आहट कैसी है? शायद मेरे कक्ष में कोई चोर है। अगर मैं हिला तो वो मुझे तलवार मार देगा। हीरो का हार सेनापति के सराहने के नीचे ही रख देता हूँ। फिर बांकेलाल तुरंत कक्ष से बाहर चला गया। काम बन गया। हैं, अब तो होकर ही रहेगी सेनापति की छुट्टी। ये तो बांकेलाल है, ये मेरे कक्ष में मेरे सरहाने के नीचे क्या रखने आया था? सेनापति को अपने सरहाने के नीचे रखा हुआ हार तुरंत ही मिल गया। ओह, ये तो नागमणि हार है जो रानी जी को नागमणि द्वीप की सैर करते समय मिला था। खजाने तक या तो मेरी पहुँचे या फिर बांकेलाल की। समझ गया, बांकेलाल इस हार की चोरी का आरोप मुझ पर लगाना चाहता है, मगर मैं भी सेनापति हूँ। मैं ये हार ले जाकर बांकेलाल को वापस बांकेलाल के कक्ष में वापस रख देता हूँ। ठीक उसी समय राजकोष में हंगामा मच गया। ही ही ही, ये खजाना मुझे दे दो राक्षस, मारो इसे। ही, मुझे तुम जैसे तुच्छ मानव खरोच भी नहीं लगा सकते। अबे देखो मैं तुम्हें कैसे अपने विष की फुंकार से जला दूंगा। आ मरा। राजकोष के द्वार पर लगा ये ताला भी मेरी विष फुंकार से पिघल जाएगा। ताला तोड़कर राक्षस राजकोष वाले कक्ष में पहुंच गया। उस राक्षस ने सारा खजाना छान मारा और फिर हे हे मिल गया नागमणि हार। जबकि उसी समय महाराज के कक्ष में मची थी अफरा तफरी। महाराज, मैंने खुद सारे खजाने का निरीक्षण किया है, मगर वो हार उसमें नहीं है। चिंता मत करो कोषाधिकारी, वो हार तुम्हें सेनापति के कक्ष में मिलेगा। म, मेरे कक्ष में? तुमने चुराया है तो और कहाँ मिलेगा? और मैं कहता हूँ कि हार बांकेलाल के कक्ष में तो वहीं पर मिलेगा। दोनों के कक्षों की तलाशी लो। बारी बारी से दोनों के कक्षों की तलाशी ली गई। हार मिला बांकेलाल के कक्ष में। देखा महाराज? ओह, इसने हार मेरे कक्ष में लाकर छुपा दिया। बांकेलाल, ये चोरी तुमने की, हमें तुमसे ऐसी उम्मीद नहीं थी। ठीक तभी महाराज गजब हो गया। राक्षस नग राजकोष से नागमणि हार चुरा कर ले गया। क्या? मगर हार तो हमारे पास है। बांकेलाल के लिए तो यह सुनहरा अवसर था। अब समझ अब आप समझे महाराज कि मैंने यह हार सेनापति के कक्ष में ले जाकर क्यों रख दिया था? क्योंकि यह हार सबसे अधिक सुरक्षित वहीं पर रहता, किंतु सेनापति ने मुझे चोर साबित करने के लिए यह हार मेरे कक्ष में छिपा दिया। सेनापति, तुम्हें अपनी सफाई में कुछ कहना है? महाराज, मैंने भी यही सोचकर यह हार बांकेलाल के कक्ष में रख दिया था कि यह मुझसे भी अधिक बांकेलाल के पास ही सुरक्षित रहेगा। तो फिर तुमने मुझे चोर क्यों कहा? तुमने भी तो मुझे चोर कहा था। वो वो तो मैंने मजाक किया था, क्योंकि अभी हास्य परिहास दिवस खत्म नहीं हुआ, तो मैंने भी तो मजाक ही किया था। महाराज, असलियत यह है कि मुझे शंकर भगवान ने पहले ही बता दिया था कि राक्षस नाग हार चुराने आने वाला है, इसलिए मैंने उसे खजाने से हटाकर वहां पर एक नकली नागमणि हार रख दिया था।
इसका मतलब राक्षस नक जो हार लेकर गया वो नकली है? जी हाँ महाराज, बिल्कुल नकली। हे हे, जान बची, वरना इस सेनापति के बच्चे ने तो मुझे फंसाने में कोई कसर ना छोड़ी थी। फिर जैसे ही बाकीलाल अपने कक्ष में पहुंचा, बाकीलाल आए, मुझे कौन पुकार रहा है और पुकारने वाला दिखाई भी नहीं पड़ रहा। बाकीलाल, ये मैं हूँ। भगवान शंकर आप? हाँ वत्स, इस वक्त मैं एक परेशानी में हूँ, मुझे तेरी मदद की आवश्यकता है, इसलिए आना पड़ा। भगवान को भक्त की मदद की ज़रूरत? ये आप क्या कह रहे हैं भगवान? बाकीलाल, एक दुष्ट राक्षस नक मेरी तपस्या कर रहा है, मुझे प्रसन्न करके वो मुझसे त्रिशूल मांगेगा, फिर वो उस त्रिशूल से नेवलाओं को मारेगा, फिर तीनों लोगों को अपना निशाना बनाएगा, जबकि मैं उसे वरदान देना नहीं चाहता। तो इसमें मैं क्या करूं? तो मैं नकली शंकर भगवान बनकर उस दुष्ट के सामने जाना होगा। क्या? हाँ बाकीलाल, अगर तुम मेरा यह काम कर दोगे तो मैं भी तुम्हारी विशालगढ़ का राजा बनने की इच्छा पूर्ण कर दूंगा। क्या सच? फिर तो वो मारा पापड़ वाले को, मैं शंकर भगवान बनने के लिए तैयार हूँ, मगर मैं आप जैसा दिखूंगा कैसे? तेरा गला नीलकंठ हो ही चुका है, अपना कंठनाग मैं तुझे दे देता हूँ और अपना त्रिशूल भी, अपना रूप भी। ओ, अब मैं तुझे सीधा राक्षस नक के सामने प्रकट करता हूँ जिससे जिसने वेश बदला हुआ है, किंतु इसके पास जो नागमणि हार है वो नकली है, इसलिए इस बार भी मैं इसे पहचान गया हूँ। हे भोले शंकर, प्रकट हो, मैं तुम पर प्रसन्न हुआ, वर मांगो। ओ भोले शंकर आप, इस बार गले में नाग भी है, ये असली भगवान शंकर ही है। भगवान मुझे वर में आपका त्रिशूल दें। त्रिशूल? है। सहसा बाकेलाल के गले में भरा पूरा विष ऋषि के वेश में बैठे राक्षस नक को भस्म करता चला गया। आ, ये क्या? वर मांगते मैं भस्म हो रहा हूँ? इसका मतलब भगवान शंकर ने मेरे साथ छल किया और अपने रूप में किसी और को भेज दिया। होड़प्पा दी की हो। राक्षस नक के जल का भस्म होते ही बाकेलाल, आखिर तुम्हारी मदद से दुष्ट का संहार हो पाया। अब मैं तुझसे अपना रूप वापस ले लेता हूँ, किंतु मैं राजा कैसे बनूंगा? कैसा राजा बाकेलाल? मेरे कंठनाग ने मेरा गला जकड़ना शुरू कर दिया था, क्योंकि इसने अपने राजा को यह वरदान दिया था कि उसके विष से एक स्थूलकाय व्यक्ति की मृत्यु अवश्य होगी। किंतु इधर मैंने भी तुम्हें वरदान दे दिया था कि जब तुम सांप काटे व्यक्ति के सामने जाओगे तो उसका विष पूरा उतर जाएगा, तुम्हारे गले में आ जाएगा और तुम नीलकंठ कहलाओगे। फिर उस विष से किसी दुष्ट का संहार होगा। इसलिए मैंने ये योजना बनाई थी ताकि तुम्हारे गले में ठहरे विष से राक्षस नक की मृत्यु हो जाए, वो भी एक स्थूलकाय राक्षस है। इस प्रकार किसी का वरदान झूठा साबित नहीं हुआ। कंठनाग के पुत्र के विष से जब राजा विक्रम सिंह नहीं मरा तो कंठनाग का वरदान झूठा पड़ गया, क्योंकि विष तो तुम्हारे गले में था। और रही बात तुझे राजा बजाने की, तो वो तो एक मजाक था, जैसे तूने मुझे एक बार मेढक का अर्क पिला दिया था। हम्म, आखिर आज हास प्रयास दिवस भी तो है। क्या? अच्छा बाकेला, हो होड़प्पा चल देंगे। फूट गई मेरी किस्मत। महल पहुंचने पर बाके, वहां खड़े खड़े अपने बाल क्यों नोच रहे हो?
ये देखो, हीरे मोतियों के खजाने से लदा ये रथ नेवले महल में छोड़ गए, क्योंकि तुमने उन पर मंडराता राक्षस नक का संकट जो समाप्त कर दिया है। बाकी दे फिर पुच्ची। <laughs> नेवले के बच्चों, मदद मैंने तुम्हारी की और खजाना दे दिया मोटे को। तो भगवान शंकर को बांकेलाल ने मेढक का अर्क कब पिलाया था, इसके बारे में जानने के लिए पढ़ें बांकेलाल का प्रथम कॉमिक्स। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं बांकेलाल सीरीज़ के अगले कॉमिक विशेषांक त्रिदेव में। तब तक के लिए धन्यवाद।